आप लोगों ने एक बार Chinese food तो ज़रूर ही खाया होगा और ज़्यादातर लोग मंचूरियन ग्रेवी या मंचूरियन ड्राई खाना पसंद करते हैं। लेकिन क्या आपको पता है ये मंचूरियन बॉल कैसे बनाया जाता है और इसकी ग्रेवी कैसे तैयार की जाती है? अगर नहीं तो बने रहिए हमारे साथ। आज हम आपको पूरी रेसिपी दिखाने वाले हैं नीट एंड क्लियर तरीके से कि ये कैसे प्रोसेस किया जाता है। तो सबसे पहले आप कढ़ाई देख रहे हो, यहाँ ऑयल डाल के गर्म होने के लिए इसे छोड़ दिया गया है। एक तरफ केबेज जो है उसको घिसा जा रहा है और केबेज घिस करके यहाँ पर मंचूरियन बॉल बनाने का जो बेस है वो तैयार किया जा रहा है। तो भाई वीडियो पसंद आए तो वीडियो में कमेंट कीजिएगा और आखिरी तक देखेंगे तो आप जान पाएंगे कि आखिरकार इस मंचूरियन की ग्रेवी में और मंचूरियन बॉल में क्या-क्या डाला जाता है। तो केबेज के बाद अब यहाँ पर कैरेट को घिसा जा रहा है, यानी कि गाजर को। कैबेज सबसे ज़्यादा है, कैरेट थोड़ा सा कम है और उसको मिक्स किया जा रहा है कैबेज के अंदर बढ़िया से। तो देखिएगा पूरी वीडियो, आज आपको मजा आ जाने वाला है। और हाँ, Chinese food बनता कैसे है आप ये जान जाएंगे। तो देखिए इसको मिक्स करने के बाद उसमें सॉल्ट ऐड कर लिया गया है और सॉल्ट ऐड करने के बाद, मतलब सॉल्ट ग्रेवी में भी ऐड होगा, लेकिन पहले मंचूरियन बॉल के अंदर ऐड किया गया है। और ये है काली मिर्च पाउडर, जिसको ऐड करने के बाद अब बढ़िया से मिक्स कर लिया गया है और इसको दबा दबा के छान छान के जो इसमें कैबेज से निकलने वाला पानी है उसको एक तरफ फेंक दिया गया है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो बेस है वो तैयार कर लिया गया है। उसके बाद जो आप देख रहे हैं पन्नी के अंदर से खोला जा रहा है, इसमें कॉर्नफ्लावर है और मैदा है जो मिक्स करके इन्होंने रखा था और उसको इसके अंदर ऐड कर लिया गया है। और बढ़िया से जैसे आटा तैयार किया जाता है रोटी बनाने के लिए, उसी तरीके से बहुत सारी मेहनत करने के बाद इसको तैयार कर लिया गया है। और इसमें से अब तैयार करने के बाद बनाया जाएगा मंचूरियन। तो देखिए कितनी मेहनत लगती है भाई, और इस मेहनत के लिए एक कमेंट और एक लाइक तो बनता है। अभी कहीं मत जाइएगा क्योंकि अभी तो यहाँ पर थर्टी परसेंट ही खाली तैयार हुआ है मंचूरियन, इसके बाद तो बाकी की प्रोसेस अभी बची हुई है। तो सारा जो बेस तैयार किया गया है उसको अलग से एक बड़े से भगोने के अंदर ले लिया गया है। और अब यहाँ लाने के बाद जो गरम किया गया था ऑयल, उसके अंदर अब फ्राई करना शुरू किया जाएगा। लेकिन यहाँ कमाल की ये बात है कि भाई जो इनके हाथ के अंदर से ये छोटे-छोटे बॉल्स तैयार करते हैं, इन सब की साइज ऑलमोस्ट एक ही रहती है। और अगर आप कहीं मंचूरियन खाते हैं और कभी आपको लगता है कि यार इसके जो मंचूरियन के बॉल है ज़्यादा क्रिस्पी नहीं है, ज़्यादा आटे वाली फीलिंग आ रही है, तो आप समझ जाओ कि भाई उसमें मैदा ज़्यादा डाला गया है। क्रिस्पी और क्रंची मंचूरियन बनाने के लिए मैदा और कॉर्नफ्लोर से ज़्यादा मात्रा होती है कैबेज की, कैरेट की। तो अगर वेज की मात्रा ज़्यादा है तो वो मंचूरियन बॉल क्रिस्पी लगेगा, क्रंची लगेगा। और आप लोग मंचूरियन वाले के वहाँ ये ट्राई तो करते ही होंगे लेके अलग से। तो देखिए यहाँ पर एक कढ़ाई में इतने सारे मंचूरियन बॉल्स डालने के बाद इसको बढ़िया से जब तक लाल ना हो जाए भुना गया और लाल होने के बाद आप देख सकते हैं गोल्डन ब्राउन इसका जो कलर है आ चुका है, एकदम क्रिस्पी क्रंची देखने में लग रहा होगा आपको। तो ये बिल्कुल तैयार हो चुका है। और चलिए अंकल से पूछते हैं कि भाई और क्या क्या ये बेचते हैं अपने वहाँ।
तो हमारे यहाँ है जैसे dry Manchurian noodle Chinese bhel burger manchow soup American bacon soup hot dog paneer chilla dosa pepper dosa masala dosa Jodhpur dosa Bangalore dosa cheese uttappa khaman idra naan rumali chikni phulka भाई नान सादी नान तंदूर मैक्सिकन राइस कोलियम भेल चाप मसाला ग्रीन मंचूरियन ऐसा सब आइटम है हमारे अपने पास।
बाप रे टोटल कितनी वैरायटी अंकल आपके यहाँ?
हमारे पास तीन सौ साठ आइटम है।
तीन सौ साठ आइटम है आपके पास।
हाँ साउथ इंडियन Chinese food.
भाई अंकल की स्पीड से तो मैं भी घबरा गया कि इतना तेज इतने सारे नाम एक सांस में इन्होंने ले लिया। लेकिन चलिए खैर बात करते हैं मंचूरियन बॉल के बाद अब ग्रेवी की। तो ग्रेवी बनाने के लिए सबसे पहले कढ़ाई में ऑयल है, ऑयल के अंदर शिमला डाला गया है, कैबेज डाला गया है, उसके बाद गाजर डाला जा रहा है और हाँ इसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो रहने वाला है प्याज पत्ते वाला जो ऐड कर लिया गया है और इन सबको बढ़िया से भुना जा रहा है। तो यहाँ तैयार की जा रही है ग्रेवी और उसके लिए जो वेज है वो बढ़िया से जब भुना गया है फिर डाला गया है उसके अंदर गार्लिक पेस्ट और उसके बाद डाला गया है ग्रीन चिली पेस्ट और उसके बाद अब आ गया है यहाँ पर जिंजर पेस्ट यानी कि अदरक का पेस्ट। सबसे ज़्यादा जो स्वाद है यही लाने वाले और ये जो आप देख रहे हो ये है पिसा हुआ प्याज का पानी। तो यही मिला के बनने वाली है लाजवाब चाइनीज वाली ग्रेवी। तो आ गया है उसके बाद ग्रीन चिली सॉस जो तैयार ऑलरेडी मार्केट में रेडीमेड मिलता है। ये आ गया रेड चिली सॉस और यहाँ पर आने वाला है इसके बाद सोया सॉस जो इसका पूरा कलर ही बदल के रख देगा, जो पूरा मंचूरियन वेज का ग्रेवी का कलर होता है वो ला के देगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फिर सॉल्ट ऐड कर लिया गया है और पूरा का पूरा जो ग्रेवी है कंप्लीट होने वाला है। और फिर से आ गया है काली मिर्च पाउडर। तो भाई आप बताओ वीडियो आपको कैसी लगी और आज से पहले आपने ये जो ग्रेवी है और मंचूरियन बॉल है तैयार करते हुए इस तरीके से देखा था कि नहीं देखा था। उसके बाद देखिए यहाँ पर मिनरल वाटर ऐड कर लिया गया है ग्रेवी बनाने के लिए, क्योंकि यहाँ पर मंचूरियन ग्रेवी रहने वाली है तो ग्रेवी एक तरफ मंचूरियन एक तरफ, और जब यहाँ पर सर्व किया जाएगा तो ग्रेवी मंचूरियन मिक्स करके सर्व किया जाएगा। जी हाँ, ये बल्क क्वांटिटी में बनाया जा रहा है इसलिए इस तरीके से है। अगर आप एक दो प्लेट की रिक्वायरमेंट करते हैं तो आपको ग्रेवी और मंचूरियन साथ में बना करके दिया जाता है। और वीडियो आपको पसंद आया हो तो चाइनीज लवर अपने फ्रेंड को ये वीडियो भेज दीजिए।